ما به نصرت الله می جنگیم، ما به ایمان می جنگیم، ما هیچ ترس از مرگ نداریم.
नमस्कार, आज एक ऐसे आर्म्ड फोर्स की कहानी बताने जा रहा हूँ जिसे बनाया तो अमेरिका ही नहीं था, लेकिन अमेरिका को कहाँ पता था कि एक दिन जो आर्म्ड फोर्स को यूएस ने बनाया था उसी के खिलाफ उसे लड़ना होगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ badri 313, जिसे कई लोग badri 313 भी कहते हैं। दरअसल ये badri 313 क्या है? 313 नाम सुनते ही लग रहा है कि कुछ ऐसी यूनिट है जिसमें 313 सोल्जर्स होंगे या 313 ग्रुप्स होंगे, लेकिन मैं आपको बताता हूँ दरअसल ये 313 और बद्री के पीछे क्या कहानी है। कहावत यह है, माना यह जाता है कि 1400 साल पहले कुरान में इस बात की जिक्र है कि जब प्रॉफिट मोहम्मद साहब काफिर यानी अपने दुश्मन से लड़ने गए थे तो वो 313 सोल्जर्स के साथ गए थे और उसी 313 सोल्जर्स ने इनेमी पर जीत हासिल की, यानी जिनके खिलाफ वो लड़ने गए थे उनको महज 313 सोल्जर्स के साथ ही हरा दिया। लेकिन taliban ने उसे किस तरीके से अपनाया उसकी भी एक दिलचस्प कहानी है। जब 1996 के पहले जब मुजाहिदीन तालिबानी रूस के खिलाफ जंग लड़ रहे थे तो उस वक्त अमेरिका ने taliban का साथ दिया और taliban को कहा कि आप ऐसे आर्म फोर्स बनाएं और हम आपका, हम उसमें साथ देंगे। वही हुआ, taliban badri 313 बनाया। उसके बाद उन लोगों ने रूस को Afghanistan से बेदखल कर दिया और taliban की राज Afghanistan में आ गई। उसके बाद taliban का शासन चलता रहा, लेकिन फिर धीरे-धीरे जब taliban का शासन Afghanistan से ख़त्म हो गया तो यह badri 313 की भी कहानी लगभग समाप्त ही हो चुकी थी। लेकिन अब जब 2021 में taliban ने फिर से Afghanistan पर कब्जा कर लिया, उसके बाद आप सोशल मीडिया पर हर जगह badri 313 के सोल्जर्स, वो भी latest equipments, professional uniform, military boots, black labs, tactical radios, body armour, tactical knee pads, हर चीज़ उनके पास इस तरह है, लग रहा है कि वो किसी भी यूएस आर्मी से कम नहीं है। और माना यह जाता है कि जो लड़ाई taliban इस वक्त लड़ रहा है वो यही ट्रूप्स हैं, चाहे वेस्टर्न फोर्सेस के खिलाफ उन लोगों की लड़ाई हो, नेटो के खिलाफ लड़ाई हो, या फिर अमेरिका के सोल्जर, American soldiers के खिलाफ लड़ाई हो, ये वही badri 313 लड़ रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि इन लोगों के पास इतने इक्विपमेंट्स आ कहाँ से रही है। दरअसल इक्विपमेंट्स आने के पीछे जो कहानी है वो अभी तक तो फ़िलहाल स्पष्ट नहीं हो पाई है कि इन्हें आर्म्ड प्रोवाइड कौन कर रहा है, लेकिन एक बात सामने निकल कर ये आती है कि जो भी तालिबानी फोर्सेस हैं, जिस जिस प्रोविंस में जा पर जा रहे हैं, उन्हें कब्ज़ा उन लोगों ने किया, वहाँ पर जो अफ़गानिस्तानी सोल्जर्स थे, जिसे यूएस ने हेल्प किया था आर्म्स के थ्रू या किसी दूसरे थ्रू, उन लोगों पर जब तालिबान ने कब्ज़ा किया तो उनके जो वेपन्स थे, आर्टिलरी वेपन्स थे, उन सब पर भी तालिबान उन लोगों पर तालिबान ने उनके वेपन्स पर कब्ज़ा कर लिया और वो वेपन्स अब badri 313 के पास आ चुकी है। अब इसके बाद सवाल ये आता है कि ये जो मिलिटेंट्स ग्रुप है ये ट्रेंड कहाँ से हुए? तो इन लोगों को ट्रेन दिया गया तालिबान के सबसे बड़े ग्रुप या यूँ कहें मार्शल हक्कानी नेटवर्क से। हक्कानी नेटवर्क की बात बार बार आती है कि किस तरीके से पाकिस्तान हक्कानी नेटवर्क को साथ देता है, उनको पनाह देता है और हक्कानी नेटवर्क आज के वक्त इतना मजबूत हो गया है, खास करके Afghanistan पाकिस्तान के रीजन में, कि वो किसी भी वेस्टर्न फोर्सेस को टक्कर दे सकता है। तो हक्कानी नेटवर्क ने ही इन badri 313 को ट्रेंड किया है और आज ये badri 313 लगातार Afghanistan में वेस्टर्न फोर्सेस के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है। तालिबान का मकसद साफ हो चुका है कि अगर वो Afghanistan पर शासन करना चाहता है तो तालिबान हर तरीके से एक ऐसी सरकार बनाने की कोशिश कर रही है जहां पर गवर्नेंस भी हो, सिक्योरिटी भी हो, आर्म्ड फोर्स भी हो, हर तरीके से मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ भी बढ़े। तो ये मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ बढ़ाने के लिए तालिबान को ये शायद मालूम है कि उनके पास टेक्नोलॉजी से भी उनका सहारा लेना पड़ेगा और भी कई तरीके से उन्हें अपनी मिलिट्री ताकत को बढ़ानी पड़ेगी।